नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel railway ki pathshala पे। दोस्तों, सभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय और स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए बहुत अच्छी खबर है। जी हाँ दोस्तों, CPI index report 2023 यहाँ पर आ चुकी है नवंबर की, और ये जो सीपीआई इंडेक्स रिपोर्ट है इसके बिहाफ पे ही आपका जो DA है वो तय होता है। तो यहाँ पर लगभग लगभग आपका 50% DA यहाँ पर हो जाएगा जनवरी 2024 के अंदर। पूरा यहाँ पर देखने वाले हैं और DA किस हिसाब से यहाँ पर डिसाइड किया जाता है उसका भी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर ये रहा government of India, ministry of labour and employment, labour bureau. Labour bureau की तरफ से ये प्रेस रिलीज हुआ है और यहाँ पर आप देखेंगे जो सीपीआई इंडेक्स है नवंबर 2023 का वो यहाँ पर जारी हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए consumer price index for industrial work November 2023, ये यहाँ पर रिपोर्ट है। देखिए सीपीआई जो इंडेक्स है ना, इसका मेंशन सातवां वेतन जो आयोग आया था उसमें क्लियर लिख रखा है कि सरकार जब जब सीपीआई इंडेक्स बढ़ेगा तब तब हर छः महीने में DA को बढ़ाएगा और उसी के आधार पर आपका जो DA है यहाँ पर हर छः महीने में यहाँ पर बढ़ाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए इस साल का जो इस महीने का सीपीआई इंडेक्स है यहाँ पर आ चुका है। अभी दो महीने का बाकी है, एक नवंबर का और एक दिसंबर का, और उस हिसाब से आपका जनवरी 2024 के अंदर DA यहाँ पर बढ़ाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए नवंबर का जो रिपोर्ट है यहाँ पर आ चुकी है और नवंबर में अच्छी खबर ये है कि यहाँ पर जो सीपीआई इंडेक्स है वो दोस्तों 0.7 बढ़ चुका है और यहाँ पर 0.7 से बढ़कर ये 139.1 यहाँ पर हो चुका है। तो यहाँ पर देखते हैं, देखिए दोस्तों यहाँ पर ये सीपीआई इंडेक्स है ना, ये वर्क कैसे करता है। देखिए सीपीआई इंडेक्स में क्या होता है कि जो भी हम चीज़ें डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, चाहे वो फूड एंड बेवरेज हो, चाहे पान सुपारी तम्बाकू हो, क्लोथिंग फुटवियर हो, हाउसिंग हो, फ्यूल एंड लाइट हो, और भी चीज़ें जो हम जनरल यूज़ करते हैं उसका यहाँ पर कैलकुलेशन उनके आधार पर किया जाता है। और उस हिसाब से आप देखेंगे तो अक्टूबर के अंदर 138.4 ये इंडेक्स था और अब ये नवंबर 2023 के अंदर 139.1 यहाँ पर ये इंडेक्स हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो इंडेक्स है ये दर्शाता है कि आपका DA यहाँ पर पूरी तरह बढ़ेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो the next issue of C P I I W for the month of December 2023 will be release on Wednesday 31 January 2024। The same will also available on this website. और दोस्तों अगला जो लास्ट यहाँ पर सीपीआई इंडेक्स रहेगा जो आपका दिसंबर 2023 का, वो वेडनेसडे 31 जनवरी 2024 को यहाँ पर जारी किया जाएगा और उसके हिसाब से आपका नया जो DA है यहाँ पर तय किया जाएगा। चलिए अब यहाँ पर देख लेते हैं इस रिपोर्ट के आने के बाद आपका जो DA है वो दोस्तों कितना हो चुका है, यानी कि नवंबर 2023 तक, और दिसंबर की रिपोर्ट आनी बाकी है तो वो भी हम देख लेते हैं कि टेन आपका लगभग कितना यहाँ पर बन सकता है। तो हमने यहाँ पर आपके सामने DA कैलकुलेटर खोल लिया है। देखिए जो आपका DA था लास्ट टाइम आपका जो बढ़ा था वो दोस्तों जुलाई 2023 के अंदर बढ़ा था, और आप देखेंगे तो जो जुलाई 2023 का जो ये इंडेक्स था वो आपका लगाया जाता है जून तक का कैलकुलेट किया जाता है। और आप देखेंगे कि जून में ये जो इंडेक्स था वो 136.4 था और इसने बताया था इंडेक्स ने कि उस हिसाब से आपका DA था 46.24 यहाँ पर होना चाहिए, तो गवर्नमेंट ने 46 आपका DA यहाँ पर कर दिया था। और अब जो है क्यों चूँकि जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर चार महीने ऑलरेडी लगातार यहाँ पर बढ़ा है, बीच में यहाँ पर डाउन भी हुआ था क्योंकि आपको पता है बीच में इलेक्शन थे तो यहाँ पर ये इंडेक्स डाउन भी हुआ था। अब नवंबर की रिपोर्ट यहाँ पर आ चुकी है, तो चलिए आपके सामने मैं फिल करके दिखाता हूँ कि अगर हम नवंबर का 139.1 अगर इसके अंदर फिल करते हैं तो उससे दोस्तों कितना यहाँ पर इसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है। तो देखिए जैसे हमने इसके अंदर डाला 139.1, वैसे आपका DA दोस्तों बढ़कर हो गया 49.68, यानी कि नवंबर 2023 तक आपका जो DA है वो दोस्तों 49.68 यहाँ पर हो चुका है। अब मान के चलते हैं, अज्यूम करके चलते हैं, अगर आपका ये इंडेक्स नहीं बढ़ता है दिसंबर के अंदर, अगर ये कांस्टेंट रहता है तो आपका DA यहाँ पर कितना रहेगा। तो हम दिसंबर 2023 में सीपीआई इंडेक्स 139.1 ही हम मान लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपके सामने 139 और पॉइंट वन यहाँ पर लगा देता हूँ। अगर यहाँ पर सेम भी रहता है तो आप दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो DA है वो 50.31, यानी दोस्तों 50% DA आपका बढ़ जाएगा। ये यहाँ पर 100% है। अगर आपका सीपीआई इंडेक्स घटता नहीं है तो आपके लिए ये श्योरिटी है आपका DA 50% हो ही जाएगा। और जैसे आपका DA 50% हो जाता है तो बहुत सारे अलाउंसेस हैं जिनमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। और इसका वीडियो आज शाम को आपको मिल जाएगा, कौन-कौन से अलाउंसेस आपके बढ़ेंगे जब आपका DA पच्चीस, पचास प्रतिशत हो जाता है, तो कौन-कौन से अलाउंस कितने बढ़ेंगे और कैसे कैसे बढ़ेंगे वो आज शाम को एक आपको वीडियो मिल जाएगा। तो वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।